कहानी की शुरुआत में एक आइलैंड को दिखाया जाता है, जहां कुछ हेलीकॉप्टर्स और बड़ी बड़ी गाड़ियां जा रही थी। इसके बाद लीन अपनी दोनों असिस्टेंट के साथ हेलीकॉप्टर से वहां पर आता है। फिर वह ट्रक जब यहां से जा रही होती है तब उसके दौरान एक स्नेक कुचलकर मर जाता है, लेकिन इसके बाद अचानक से वह स्नेक वापस जिंदा भी हो जाता है। अब अगले सीन में हमें एक रिसर्च सेंटर को दिखाया जाता है, जहाँ कुछ लोग स्नेक के ऊपर रिसर्च कर रहे थे। वहीं दूसरी ओर लीन की असिस्टेंट उसे बताती है कि हमारा दूसरा एक्सपेरिमेंट भी फेल हो गया, इसलिए अगर हम अपने प्रोजेक्ट को कंटिन्यू रखेंगे तब लोगों को हमारे बारे में पता चल जाएगा और इसकी वजह से हमारा प्रोजेक्ट एलिमिनेट भी हो सकता है। इसके अलावा अगर डॉक्टर क्यू ने यह एक्सपेरिमेंट भी फेल कर दिया तो हमें बहुत बड़ा नुकसान होगा। इधर बाहर कुछ लोग ट्रक में से बहुत सारे छोटे छोटे स्नेक्स को गड्ढे में फेंक रहे होते हैं, जहां पर हजारों की तादाद में स्नेक्स होते हैं। इसके बाद सेंटर में लीन एक बिग स्नेक को देखता है जो कि उन्हीं की रिसर्च से बनाया गया था और इस स्नेक को असल में डॉक्टर क्यू ने बनाया था। फिर लीन कहता है कि इस एक्सपेरिमेंट के लिए मैंने क्या कुछ नहीं किया, लेकिन फिर भी इसका कोई फायदा नहीं हुआ। इसके बाद वह अपने लोगों से सारी इंफॉर्मेशन डिलीट कर देने के लिए कहता है। इधर बाकी सभी स्नेक्स को जलाने लगते हैं, लेकिन वहाँ पर कुछ सोल्जर्स भी होते हैं जो कि स्नेक्स को जलाने में डॉक्टर्स की मदद कर रहे थे। इधर लीन भी उस बिग स्नेक को अलविदा कहता है और फिर एक लाल कलर का बटन दबा देता है। अब इसके वजह से उस बड़े स्नेक के अंदर बहुत सारे इंजेक्शन लग जाते हैं, लेकिन तभी अचानक से अलार्म बजने लगता है और वह बिग स्नेक जोर जोर से चिल्लाने लगता है, जिसके बाद बाकी छोटे स्नेक्स भी चिल्लाना शुरू कर देते हैं। तभी बिग स्नेक कांच को तोड़ने की कोशिश करने लगता है, इसलिए लीन उसके चैम्बर में आग लगा देता है, लेकिन उस बिग स्नेक को आग से भी कुछ नहीं होता। वहीं दूसरी ओर छोटे वाले स्नेक्स डॉक्टर और सोल्जर्स पर हमला कर देते हैं और एक एक करके उनको मारने लगते हैं। इधर लीन अपने दोनों असिस्टेंट के साथ यहाँ से भागने की कोशिश करता है, तभी वहाँ पर कुछ सोल्जर्स आ जाते हैं और सभी डॉक्टर्स को गोली मार देते हैं। फिर सभी को मारने के बाद वह रखी हुई चीजें भी तोड़ देते हैं। इसके बाद वह सभी आगे बढ़ते हैं और उनके सामने कांच में एक बिग स्नेक होता है, लेकिन तभी वह बिग स्नेक कांच को तोड़कर बाहर निकल जाता है। इसके बाद वह सभी सोल्जर्स को एक एक करके खत्म करने लगता है और फिर वह अपनी जंजीरें तोड़ने लगता है। अब लीन अपने दोनों असिस्टेंट को यहाँ सब साफ करने के लिए कहता है, जबकि खुद हेलीकॉप्टर की मदद से यहाँ से निकल जाता है। फिर दोनों असिस्टेंट सोल्जर के साथ वापस अंदर जाती हैं, लेकिन तभी अचानक से सभी छोटे वाले स्नेक सोल्जर के ऊपर अटैक कर देते हैं, जिसकी वजह से बहुत सारे सोल्जर मारे जाते हैं। इसी बीच हेलीकॉप्टर से जाते समय बिग स्नेक एक हेलीकॉप्टर को गिरा देता है, जिसकी वजह से वहां पर एक बहुत बड़ा धमाका होता है। वहीं जंगल में दोनों असिस्टेंट सोल्जर के साथ मिलकर सभी छोटे स्नेक्स को मार रहे होते हैं, लेकिन फिर उनको रियलाइज होता है कि वह स्नेक से नहीं बच पाएंगे, इसलिए दोनों तुरंत वहां से जाने लगती हैं। इसके बाद एक सोल्जर आर्मी ट्रक लेकर यहाँ से भागने की कोशिश करता है, जिसके बाद वह बिग स्नेक उनका पीछा करने लगता है, लेकिन इसी दौरान एक छोटा स्नेक उनको काट लेता है और इनकी गाड़ी पहाड़ से नीचे गिर जाती है। इसके बाद हम देखते हैं कि वह दोनों लड़कियां बचते हुए जंगल से भाग रही होती हैं। तभी उसी समय बिग स्नेक उन पर हमला कर देता है और उसमें से एक लड़की बुरी तरह से जख्मी हो जाती है। फिर वह बिग स्नेक उसको मारने ही वाला होता है, लेकिन तभी लड़की की दोस्त अपनी चाकू से उस पर हमला कर देती है। तभी इसी बीच बिग स्नेक उसे धकेल कर वहां से गायब हो जाता है। अब लड़की देखती है तो उसकी दोस्त मर चुकी होती है, जिसकी वजह से वह बहुत ज्यादा घबरा जाती है। लेकिन तभी उस पर भी बिग स्नेक हमला कर देता है और मौका मिलते ही उसे भी मार देता है। इसके बाद हम देखते हैं कि दो सोल्जर्स बोट की मदद से भाग रहे होते हैं और फिर वह किसी तरह से समुन्द्र के बीच में आ जाते हैं, लेकिन उसी समय बिग स्नेक पानी से निकलकर उन पर हमला कर देता है। अब अगला सीन कुछ सालों बाद का दिखाया जाता है, जहां पानी के बीच एक बड़ी शिप जा रही थी और उस पर मौजूद सभी लोग एंजॉय कर रहे थे। इसी बीच हमें यहाँ पर यांग नाम के एक आदमी को देखते हैं, जिसकी कोई चुपके से फोटो ले रहा था। अब यहीं पर एक आदमी एक अमेरिकन को मार रहा होता है, जिसे देख यांग तुरंत आकर उस आदमी को मारता है, जिसके बाद मौके का फायदा उठाकर वह अमेरिकन आदमी यहाँ से भागने लगता है। फिर भी यांग उसे जाने नहीं देता, लेकिन इसी बीच वह आदमी मौका पाकर भागने में कामयाब हो जाता है। तभी यांग को यहाँ पर अपना एक पुराना दोस्त दिखाई देता है, जिसका नाम जू होता है। वह उससे कहता है कि मैं तुम्हें इसके बारे में बाद में समझाऊंगा और वहाँ से उस अमेरिकन आदमी का पीछा करते हुए चला जाता है। लेकिन इस समय भी कोई यांग की फोटो ले रहा होता है। अब कुछ समय के बाद यांग उस अमेरिकन आदमी को पकड़ लेता है। इसके बाद वह आदमी यांग को कुछ समझाने की कोशिश करने लगता है। तभी अचानक से यह शिप जोर से हिलती है और वह आदमी वहां से भाग जाता है। तभी उसी वक्त सीढ़ियों से एक कैमरा नीचे गिरता है और ली नाम की एक लड़की वहां पर आती है। यह देख यांग उसके पास आता है और उसके कैमरे में अपनी बहुत सारी फोटो देखता है। तब लड़की बताती है कि वह एक ट्रेवल मैगजीन के लिए काम करती है और उसे यांग के जैसे किसी फिट आदमी की फोटो चाहिए, लेकिन यांग अपने सारे फोटो को डिलीट कर देता है। तभी लड़की कहती है कि जो तुम खोज रहे हो मेरे पास उसका एविडेंस है, लेकिन यांग उसे इग्नोर करके यहाँ से चला जाता है। तभी हम देखते हैं कि बहुत सारे स्नेक शिप पर आ जाते हैं और वह एक एक करके सभी को मारने लगते हैं, लेकिन यांग को अभी इसके बारे में कुछ भी पता नहीं था और तभी अचानक से उसके सामने भी बहुत सारे स्नेक्स आ जाते हैं। अब यह देख ली बहुत ज्यादा घबरा जाती है, जिसके बाद यांग ली के साथ यहाँ से भागने लगता है और आगे जाकर एक आदमी से पूछता है कि यह सब क्या हो रहा है, लेकिन इसी वक्त बिग स्नेक उस आदमी को ऊपर खींच लेता है। अब इसे देख यांग और ली बहुत ज्यादा डर जाते हैं और बचे हुए लोगों के साथ भागने की कोशिश करते हैं, लेकिन इसी वक्त बिग स्नेक उनके सामने आ जाता है। अब यांग को समझ में नहीं आता कि उसे क्या करना चाहिए।
इसके बाद वह बॉटल फेंक कर उसे मारने लगता है, लेकिन ऐसा करने से स्नेक को कुछ भी नहीं होता, जिसके बाद वह सभी यहाँ से भागने लगते हैं। लेकिन यांग अब कुल्हाड़ी की मदद से सभी स्नेक को मारते हुए आगे बढ़ने लगता है। अब आगे जाने पर इनको कुछ और लोग मिलते हैं, जहाँ से सभी लोग भागते हुए किसी सुरक्षित जगह पर जाने लगते हैं। तभी उनमें से एक अमीर आदमी वीआईपी रूम में खुद को बंद कर लेता है और बाकी लोगों को अंदर नहीं आने देता, जिसकी वजह से सभी लोग बहुत ज्यादा घबरा जाते हैं और उस आदमी से दरवाजे को खोलने के लिए कहते हैं। लेकिन तभी उस रूम के अंदर बहुत सारे छोटे स्नेक्स आ जाते हैं और उस आदमी को मार देते हैं। तभी अचानक से यह लोग अपने सामने बिग स्नेक को आते हुए देखते हैं और अपनी जान बचाने के लिए सभी लोग यहाँ से भाग जाते हैं। लेकिन वहीं एक ओल्ड मैन एक छोटी बच्ची और एक आदमी के साथ रूम के अंदर छुपा होता है, जहाँ पर एक भी स्नेक नहीं होते। इसके बाद हम देखते हैं कि यह सभी इंजन रूम में चले जाते हैं। फिर यांग सभी से कहता है कि स्नेक केवल आवाज की वजह से हमें पहचान सकते हैं। अब यहाँ पर सभी लोग अंदर जाकर मशीनों के पास में छुप जाते हैं। तभी कुछ देर में बिग स्नेक उनके सामने आ जाता है, लेकिन ये लोग बिल्कुल भी आवाज नहीं करते और बिग स्नेक यहाँ से जाने लगता है। लेकिन इसी वक्त एक लड़की का फोन रिंग होने लगता है, जिसकी आवाज सुनकर बिग स्नेक उनकी ओर आने लगता है। यह देख सभी लोग भागते हुए ऊपर आ जाते हैं, लेकिन स्नेक अभी भी इनका पीछा कर रहा था, इसलिए वह सभी लोग भागते हुए फ्रीजिंग रूम में छुप जाते हैं और यहाँ के दरवाजे को भी बंद कर लेते हैं। तभी बिग स्नेक दरवाजे को तोड़ने की कोशिश करने लगता है, लेकिन जब दरवाजा नहीं खुलता तो वह शांत हो जाता है। तभी ये लोग देखते हैं कि एक लड़के को छोटे स्नेक ने काट लिया है। अब इस बात से सभी बहुत ज्यादा घबरा जाते हैं। इसके बाद ली यहाँ पर मेडिसिन खोजने की कोशिश करती है, लेकिन उसे यहाँ से कुछ भी नहीं मिलता और इसकी वजह से वह रोने लगती है, जबकि दूसरे लोगों को भी बहुत बुरा लग रहा था क्योंकि वह उसे बचाने के लिए कुछ भी नहीं कर सकते थे। लेकिन अब इनको यहाँ पर छुपे हुए बहुत ज्यादा देर हो गया था और इसकी वजह से ये लोग ठंड से कांपने लगते हैं। यह देख यांग सभी को बचाने का डिसाइड करता है, जिसके लिए वह बिग स्नेक को अपने पीछे ले जाएगा। यह सुनकर जू उसे ऐसा करने से मना करता है। तभी वह लड़का कहने लगता है कि इस काम को मैं करूंगा। अब यांग उसे ऐसा करने से मना करता है, लेकिन तब तक वह लड़का दरवाजा खोल देता है और आवाज की वजह से बिग स्नेक उसके पीछे आने लगता है। इसके बाद बाकी लोग पीछे से निकल जाते हैं। अब यांग उस लड़के को भी बाहर निकालने के लिए अपना हाथ देता है, लेकिन लड़का दरवाजे को बंद कर लेता है और बिग स्नेक उसे मार देता है। यह देख यांग को बहुत बुरा लगता है और इस बात से वह गुस्से में भी आ जाता है। इसके बाद ये लोग कैप्टन रूम के अंदर आ जाते हैं। तभी ली कहती है कि मैं शिप को चला सकती हूँ। तभी वह लोग देखते हैं कि दोनों पायलट की मौत हो चुकी है। अब इस बात से यांग को शक होने लगता है क्योंकि वहाँ पर कोई भी स्नेक नहीं था। इसके बाद वह ली के पास आ जाता है, जो इस वक्त बहुत ज्यादा डरी हुई थी, लेकिन फिर भी हिम्मत करके शिप को चलाने लगती है।
अब इस बात से सभी लोग बहुत ज्यादा खुश होते हैं। इसके कुछ देर के बाद जू यांग से कहता है कि जब से तुमने ग्रुप छोड़ दिया, भाई तुम्हें बहुत याद करते हैं। तब यांग उसको समझाता है कि उसे अपनी इन्वेस्टिगेशन खुद करनी है। इसके बाद ली को अपने आसपास एक आइलैंड दिखाई देता है और इस बात से वह बहुत ज्यादा खुश हो जाती है। लेकिन तभी अचानक से उनकी शिप के सामने बिग स्नेक आ जाता है और इनके शिप से टकरा जाता है। इसके बाद जू और यांग जाकर बिग स्नेक को देखते हैं, जिसे देख इनकी हालत बहुत ज्यादा खराब हो जाती है और ये लोग तुरंत वापस आ जाते हैं। फिर ये दोनों छोटी वाली बोट को पानी में डालते हैं और यांग जू से सभी को यहाँ से लेकर जाने के लिए कहता है। फिर वह ली से कहता है कि मैं वापस जरूर आऊंगा और इसके बाद पूरे शिप के ऊपर पेट्रोल गिराने लगता है। इधर बाकी लोग तो शिप से बहुत दूर चले गए थे, लेकिन बिग स्नेक का पूरे शिप को घेर लेता है, जिसे देख सभी लोग बहुत ज्यादा घबरा जाते हैं और यांग को आवाज लगाने लगते हैं। लेकिन इसी वक्त शिप में बहुत बड़ा धमाका होता है और वह पूरी तरह से डिस्ट्रॉय हो जाती है। यह देख जू और ली रोने लगते हैं, लेकिन तभी कुछ समय के बाद यांग भी इस बोट पर आ जाता है, जिसे देख सभी बहुत ही खुश हो जाते हैं। लेकिन फिर कुछ देर के बाद वह बेहोश हो जाता है। अब अगले दिन जब उसकी आंख खुलती है तो वह देखता है कि ये लोग आइलैंड के किनारे हैं। इसके बाद वह बाकी लोगों को भी जगाता है और यह सभी यहाँ से आगे बढ़ने लगते हैं। तभी अचानक से यांग को यहाँ पर कोई आवाज सुनाई देती है, जिसके बाद वह सभी से केयरफुल होकर चलने के लिए कहता है। लेकिन इसी बीच एक लड़की नीचे गिर जाती है और उसका ब्लड निकलने लगता है। अब यह देख वहाँ के गोल पत्थर क्रिएचर में बदल जाते हैं और वह उसे अपने अंदर ले लेते हैं। अब इस बात से यांग समझ जाता है कि यह सभी खून देकर हमला करते हैं, इसलिए वह सभी को आराम से चलने के लिए कहता है। अब कुछ देर के बाद सभी लोग कैंप में आ जाते हैं, लेकिन इस वक्त सभी लोग बहुत ज्यादा डरे हुए थे। तभी इनको यहाँ से कुछ गन्स और एक्सप्लोजिव मिल जाते हैं और इसके अलावा अमेरिकन आदमी को एक वॉकी टॉकी भी मिलता है। अब यांग वॉकी टॉकी पर मदद मांगने की कोशिश करता है, लेकिन यहाँ पर सिग्नल नहीं आ रहा था। इसके बाद सभी लोग वेपन लेकर जंगल में निकल जाते हैं। तभी कुछ आगे जाने पर यांग को ऐसा फील होता है कि उनके आसपास कोई चीज है, इसलिए वह सभी को केयरफुल रहने के लिए कहता है। तभी इनमें से एक आदमी ऊपर देख बहुत ज्यादा घबरा जाता है, क्योंकि यहाँ पर एक बहुत बड़ा स्पाइडर होता है। अब ओल्ड मैन उसे गोली मारने लगता है, लेकिन वह बिग स्पाइडर उन पर हमला कर देता है, जिसके बाद सभी लोग अपनी जान बचाने के लिए भागने लगते हैं। और इसी के साथ ये लोग यहाँ पर एक्सप्लोजिव भी ब्लास्ट करते हैं। अब यहाँ से आगे बढ़ते हुए ये लोग रिसर्च सेंटर के पास आ जाते हैं, जहाँ पर यांग को अंदर जाने का एक रास्ता दिखाई देता है और सभी लोग यहाँ से होकर अंदर चले जाते हैं, जहाँ पर स्नेक्स के बारे में रिसर्च पेपर लगे हुए थे। और इसके अलावा यहाँ पर बहुत से डॉक्टर की कंकाल भी होती है। तभी इसी वक्त इनमें से एक आदमी लाइट को चालू कर देता है। यह देख यांग सोचने लगता है कि वह आदमी कैसे जानता है कि लाइट यहाँ पर है, लेकिन फिर वह इस बात पर ज्यादा ध्यान नहीं देता और तभी कुछ देर के बाद वह आदमी इनको यहाँ पर एक और दरवाजा दिखाता है। अब यहाँ से अंदर जाने पर इनको एक गुफा मिलती है, जिसके अंदर जाने पर इनको बहुत सारा खाना और ड्रिंक मिलता है। अब इसकी वजह से सभी लोग खुश होकर खाने लगते हैं, लेकिन इसके बाद हम यांग को छत के ऊपर अकेले बैठा हुआ देखते हैं, जो किसी लड़की की फोटो देखकर अचानक से रोने लगता है। तभी ली ड्रिंक लेकर उसके पास आती है और वह दोनों ड्रिंक करते हुए बहुत देर तक बातें करते हैं। अब इसी बीच यांग ली को अपनी पूरी कहानी बता देता है, जिसे सुनकर ली की आंखों में आंसू आ जाते हैं। इसके बाद सभी लोग सो जाते हैं, जबकि वह आदमी पूरे लैब में घूम रहा होता है, जो शायद कोई चीज खोजने की कोशिश कर रहा था। तभी कुछ देर के बाद यांग की आंख खुलती है। इधर आदमी एक पोस्टर के पीछे से बिग स्नेक के बारे में लिखी हुई बुक निकालता है, जिसके बाद हमें पता चलता है कि यह आदमी तो असल में डॉक्टर क्यू है, जिसने की बिग स्नेक को बनाया था। फिर वह लिन से बिग स्नेक को खत्म करने से मना करता है और उसे एक आखिरी चांस मांगने लगता है, लेकिन अब लिन ने अपना डिसीजन बना लिया था, इसलिए वह किसी की बात नहीं सुनता और असिस्टेंट डॉक्टर क्यू को चाकू मार देती है। इधर यांग गुफा में से एक रूम के अंदर आ जाता है, जहां पर उसके सामने ही बिग स्नेक होता है। अब उसको देख वह बहुत ज्यादा घबरा जाता है और इसके बाद बिग स्नेक उस पर हमला करने वाला होता है, लेकिन तभी जू खुद बिग स्नेक के सामने आ जाता है और यांग को बाहर जाने के लिए कहता है। यह देख यांग उस रूम से बाहर आ जाता है, लेकिन इसके बाद वह गुफा बंद हो जाती है। यह देख यांग बहुत रोने लगता है और तभी ली उसके सामने आ जाती है। इसके बाद वह दोनों उस जगह से बाहर आ जाते हैं और डॉक्टर क्यू भी वहीं पर होता है, लेकिन उसकी असलियत के बारे में किसी को भी पता नहीं होता। तभी वॉकी टॉकी से रेस्क्यू टीम की आवाज आती है, जो कि अगली सुबह तक यहाँ पर आ जाएंगे। अब इस बात से सभी बहुत ज्यादा गुस्सा हो जाते हैं, क्योंकि यह लोग यहाँ पर ज्यादा देर तक नहीं रह सकते। तभी यांग कहता है कि यहाँ से जाने से पहले हमें उस बिग स्नेक को खत्म करना होगा और सभी के मौत का बदला लेना होगा। फिर वह सभी से अपना प्लान बताता है और सभी लोग उसी के अनुसार काम करने लगते हैं। अब यांग जू को गुड बाय कहता है। तभी इसी बीच डॉक्टर क्यू उसे मारने के लिए आगे बढ़ता है, लेकिन यह देखते ही यांग उसे जख्मी कर देता है, जिसके बाद डॉक्टर क्यू उसे अपनी असलियत बता देता है। लेकिन इसी वक्त बिग स्नेक यहाँ पर आ जाता है, जिसे देख अमेरिकन आदमी उसका ध्यान भटकाता है। इधर डॉक्टर क्यू यांग को बताता है कि मैंने ही पायलट्स को मारा था और तुम सभी को मैं ही यहाँ पर लेकर आया हूँ। तभी यांग पीछे से बिग स्नेक को आते हुए देखता है, जिसके बाद स्नेक डॉक्टर क्यू को मार देता है और फिर यांग बिग स्नेक को अपने पीछे ले जाने लगता है। इसके बाद वह उसे क्रिएचर के पास ले जाता है और वहाँ पर खून की एक बोतल फेंक देता है। अब इसके वजह से वह सारे क्रिएचर बाहर आ जाते हैं और बिग स्नेक जैसे ही पहाड़ से नीचे गिरता है वह सभी उसे खाने लगते हैं। अब इसकी वजह से वह बिग स्नेक मारा जाता है। फिर अगली सुबह सभी लोग पोर्ट पर खड़े होते हैं और तभी एक शिप उनको लेने के लिए आ जाती है, जिसके बाद मूवी यहीं पर एंड हो जाती है। तो यह वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना और अगर आपने पिछली वीडियो को मिस कर दिया हो तो लेफ्ट वाली वीडियो भी जरूर देख लेना।